और एक मक्कम गति का, एक मक्कम नेतृत्व जो मोदी जी ने दिया है ना गुजरात को, ऐसा ही नेतृत्व पूरे भारत को दे रहे हैं। और विश्व में भारत को विश्व गुरु बनाना हो तो मोदी जी जैसे नेता की ही जरूरत है। वो अंदरों अंदर लड़ने वाले, झगड़ने वाले नेताओं की, ऐसे पक्ष की हमारे देश को जरूरत नहीं है।
कुछ भी नहीं चाहिए, फ्री कुछ भी नहीं चाहिए। हमको अपना आत्मसम्मान बहुत प्यारा है और हमको मोदी सरकार ही चाहिए।
अच्छा, मोदी सरकार ही चाहिए।
चाहिए, मोदी सरकार ही चाहिए। हमको अपना आत्मसम्मान बहुत प्यारा है, हमको मुफ्त का कुछ नहीं चाहिए, मेहनत का चाहिए।
कचरे करने वाला झाड़ू है जो भाजपा को कभी मंजूर नहीं है, गुजरात की महिलाओं को कभी पसंद नहीं है ये।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Headlines India में। मेरा नाम है सार्थक शर्मा। हम निकल रहे थे तो देखा कुछ महिलाएं यहाँ पर मौजूद थी, तो हमने सोचा एक बार उनसे भी जरा बातचीत कर ली जाए, क्योंकि महिलाएं एक ऐसी स्तंभ है भारत का जो आगे लेकर चलती हैं और सरकार को इनका वोट जो होता है वो बहुत ज़्यादा अहम होता है, क्योंकि यही पूरे घर को संभालती हैं तो राज्य को भी संभालने का इनका दारोमदार होता है। तो अब इनसे ही बात करते हैं और किचन किंग के नाम से तो इनको जाना ही जाता है। मैडम, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है प्रोफेसर स्मिता जोशी।
स्मिता जी, कैसे देखते हैं, अब तो इलेक्शन पास आ गए हैं तो घर में चर्चा तो चलती होगी कि क्या करना है, किसको वोट देना है, तो क्या लगता है?
जी जरूर चर्चा होती है, लेकिन किसको वोट देना है वो हमारे लिए कोई प्रश्न नहीं है। हमें एक ही व्यक्ति को, एक ही पक्ष को वोट देना है और वो है भारतीय जनता पार्टी।
भारतीय जनता पार्टी को ऐसा क्या हुआ कि मैंने बहुत महिलाओं से बातचीत करी तो उनके दिल में ऐसा क्या आ गया कि मोदी जी को ही वोट देना है, उसके अलावा और कोई नहीं?
हमने पिछले 27 सालों से देखा है कि गुजरात और इसके बाद समग्र भारत में जो विकास दिख रहा है वो पिछले 17 सालों से नहीं दिख रहा था। और गुजरात का जो विकास है ना वो तो पूरा देश देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है। और एक मक्कम गति का, एक मक्कम नेतृत्व जो मोदी जी ने दिया है ना गुजरात को, ऐसा ही नेतृत्व पूरे भारत को दे रहे हैं। और विश्व में भारत को विश्व गुरु बनाना हो तो मोदी जी जैसे नेता की ही जरूरत है। वो अंदरों अंदर लड़ने वाले, झगड़ने वाले नेताओं की, ऐसे पक्ष की हमारे देश को जरूरत नहीं है।
अच्छा, आपका क्या नाम है मैम?
हीरपरा अश्मिता बेन।
मैडम ये बताइए, महिलाएं तो किचन किंग है ही, है ना? सबसे बड़ी बात अब ये आ जाती है कि घर का भी उन्हें पूरा खर्चा देखना पड़ता है। बिजली फ्री हो जाएगी, पानी फ्री हो जाएगी, केजरीवाल कह रहे हैं, तो खुशी खुशी।
नहीं, हमें फ्री में कुछ नहीं चाहिए। हमें फिर हम गुजरात में जो लो, जो लोग रहते हैं वो काम करने वाले लोग रहते हैं और काम करके कमाने वाले लोग हैं, तो हमें मुफ्त कुछ नहीं चाहिए। गुजरात में हम मेहनत करके घर चला चलाने वाले लोग हैं, हमें मोदी जी ही चाहिए।
मोदी जी ही चाहिए। अच्छा, पहले जैसे बाहर निकलते थे तो डर लगता होगा, अब भी ऐसा कुछ है क्या माहौल?
नहीं नहीं, अभी कुछ नहीं। हमें बारह बजे के बाद भी बाहर निकलते कोई डर लगता ही नहीं है। मुफ्त।
अच्छा, तो अब बात आती है सोनिया गांधी को आप जानते होंगे, कांग्रेस की अध्यक्ष हैं, और उसके बाद राहुल गांधी हैं। राहुल गांधी कह रहे हैं हम भारत जोड़ रहे हैं, तो क्या लगता है उनका यहाँ पे कुछ हो पाएगा या नहीं?
कुछ नहीं हो पाएगा,
कुछ नहीं हो पाएगा, जीरो।
Zero zero zero.
अच्छा मैम, आपका क्या नाम है?
मैं निखाड़े सरिता बेन, महिला मोर्चा की जो कार्यकर्ता हूँ।
हाँ
लेकिन सर मैं अदर स्टेट से हूँ, लेकिन मुझे इतना सम्मान इस गुजरात ने दिया और मोदी साहब के नेतृत्व में तो मुझे बहुत ही यानी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है।
अच्छा।
मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं अपने ही देश में हूँ।
अच्छा।
हूँ तो मैं भारत में, मैं मानती हूँ, लेकिन मैं गुजरात स्टेट में आई हूँ और यहाँ के लोगों से और जो बहनों से और जो मोदी साहब हैं उनसे मुझे इतना साथ सहकार मिला है कि आज मैं उनके दिए हुए खुद के मकान में रहती हूँ।
अच्छा।
नहीं तो मैं अभी तक के पंद्रह साल तक के भाड़े से रहती थी।
अच्छा।
और आज मैं मोदी जी के दिए मकान में रहती हूँ, जो कि अदर स्टेट से बिलोंग करती हूँ।
अच्छा।
लेकिन आज मैं उन उनसे गर्व की बात करती हूँ कि जो मोदी जी है तो सब कुछ है और हमेशा लाइफ टाइम तक के और लॉन्ग टाइम तक के वही होना चाहिए।
अच्छा।
यही हमारी सभी महिलाओं की और अदर स्टेट से लेकर हर लोगों की यही कामना है। और मैं चाहती हूँ कि वो जो केजरीवाल इस तरह से बिलोंग करता है और ये हर लोगों को भड़काने का करता है, मेरे खुद के घर में आए थे ये सब करने के लिए, बोले आप हमको, हम महिलाओं को हजार रुपए देंगे, ऐसा करेंगे वैसा। मैंने साफ शब्दों में बोल दे बोल दिया है कि भाई मैं अदर स्टेट से बिलोंग करने के बाद में गुजरात राज्य में आने पे मुझे मोदी सरकार के द्वारा जो सुविधा मिली, जो मेरे खुद के राज्य में भी नहीं मिली थी, लेकिन वहां से भी मुझे ये सब चीजें यहाँ अवेलेबल हुई है, राशन से लेकर के, कार्ड से लेकर के, वो अदर्स जो भी हो, लेकिन और खुद के मकान में रही हुई, ये मेरे लिए गर्व की बात है।
अच्छा।
इसलिए लॉन्ग टाइम मोदी जी, जय हिंद, जय भारत।
लॉन्ग टाइम मोदी जी। आपका क्या नाम है?
हीराबेन पंचाल।
हीरा बहन, क्या लगता है अब क्या होने वाला है? क्योंकि अब तो देखा होगा गुजरात में जो दो लड़ाई चलती थी, एक कांग्रेस एक बीजेपी, अब की बार आम आदमी पार्टी भी आ गई है और फ्री देगी, बढ़िया हो जाएगा सब।
नहीं, बढ़िया नहीं होगा, नहीं चाहिए बड़ी बीजेपी।
नहीं चाहिए, फिर क्या चाहिए? बीजेपी।
मोदी मोदी साहब काम बहुत अच्छा किया है उसने,
बीजेपी ने ऐसा क्या किया? अच्छा, हम्म, कुछ विकास दिखा पहले में और अब में?
सब जगह विकास ही विकास दिख रहा है।
अच्छा, विकास हुआ है मतलब।
हाँ, विकास हुआ है।
हाँ मैडम, विकास हुआ है क्या कहीं?
हाँ, विकास हुआ है। कोरोना काल में जो विकास हुआ है वो कोई काम नहीं कर सकते अभी। कोरोना काल में जो रस्सी निकाली उन्होंने, मोदी साहब ने, तो बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने,
अच्छा, तो उनका काम बेहतर लगा मतलब महिलाओं।
बहुत अच्छा लगा, बेहतर नहीं बहुत अच्छा लगा। वो कोई भी कर नहीं सकते जो मोदी साहब ने किया है।
अच्छा, ऐसा तो नहीं होगा कि वोट जब देने का टाइम आएगा तो बदल जाएगा?
नहीं बदलेगा, आम आदमी आएगी नहीं, नहीं आएगी।
नहीं बदलेगा, आम आदमी नहीं आएगी। वो तो कह रहे हैं कि हमारी यहाँ पर सरकार बनेगी अब की बार।
वो तो सब बोल रहे हैं, बाकी बीजेपी आएगी,
और राहुल गांधी पे क्या कहेंगे?
वो तो जीरो ही आएगा।
वो तो जीरो ही।
हाँ।
अच्छा मैडम, आपका क्या नाम है?
रश्मि छेड़ा।
रश्मि जी, क्या लगता है क्या होने वाला है? क्या सरकार आपको अच्छी लगी है या नहीं अच्छी लगी?
मोदी सरकार अच्छी लगी।
अच्छी लगी।
हम्म।
अच्छा, कौन सा काम सबसे बेहतर लगा?
बहुत बहुत जो पाँच लाख का माँ कार्ड निकाला वो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा कि कोई गरीब इंसान इसके पास पैसा नहीं है, वो तो, अगर वो दवा नहीं होता उसका तो तुरंत मर जाता, लेकिन वो बहुत सबसे अच्छी चीज।
अच्छा, फ्री नहीं चाहिए बिजली और पानी,
कुछ भी नहीं चाहिए, फ्री कुछ भी नहीं चाहिए हमको। अपना आत्मसम्मान बहुत प्यारा है और हमको मोदी सरकार ही चाहिए।
अच्छा, मोदी सरकार ही चाहिए।
चाहिए मोदी सरकार ही चाहिए हमको। अपना आत्मसम्मान बहुत प्यारा है, हमको मुफ्त का कुछ नहीं चाहिए, मेहनत का चाहिए।
अच्छा अच्छा, तो इनको कहना है मेहनत का चाहिए। मैडम क्या नाम है?
चंदा पटेल।
जनता पटेल जी, क्या लगता है अब की बार भारतीय जनता पार्टी अपना कमल खिला पाएगी या खत्म?
चारों ओर खिला पाएगी, 182 में से 182 आएगा,
अच्छा, अब झाड़ू आ गई, वो कह रहे हैं बार सफाया कर देंगे पूरी तरीके से यहाँ पर और गुजरात को अब की बार झाड़ू मय कर देंगे।
कुछ भी नहीं होगा। कमल इतना खिलेगा कि झाड़ू तो कहीं दिखेगा ही नहीं।
अच्छा अच्छा, घर में भी झाड़ू लगाते होंगे तो वो कह रहे हैं कि हम घर को भी इतना साफ कर देंगे और पूरे गुजरात को बढ़िया तरीके से कर देंगे क्योंकि यहाँ पे बेरोजगारी बहुत है।
झाड़ू झाड़ू में फर्क होता है, कचरे निकालने का वाला झाड़ू भी होता है और कचरे करने वाला भी झाड़ू होता है। ये कचरे करने वाला झाड़ू है जो भाजपा को कभी मंजूर नहीं है, गुजरात की महिलाओं को कभी पसंद नहीं है ये।
अच्छा, तो आपको लगता है कि बस अब की बार BJP?
हाँ जी, BJP BJP and hundred time BJP, क्योंकि भारत सरकार, बीजेपी सरकार ने जो महिलाओं को मान सम्मान दिया है, महिलाओं को जो स्टैंड दिया है, वो कोई सरकार नहीं दे सकती। और हमारी गुजरात की महिला तो ये समझ पाई है कि बीजेपी के सरकार में महिला कितनी सुरक्षित है और जो सरकार महिलाओं के लिए कर रही है वो किसी और के लिए नहीं कर रही।
अच्छा, तो आपने देखा हमने महिलाओं से बात करी, इनका साफ तौर पर कहना है कि अब की बार बीजेपी बीजेपी, उसके अलावा और कोई नहीं।
हाँ जी।
आपको ये खबर कैसी लगी, इस खबर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल Headlines India को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए।